Welcome to India Book of Records 3D selfie science museum, यानी कि 3D selfie के माध्यम से साइंस को समझना। आज हम समझते हैं the difference between truth and reality. Difference between truth and reality को समझने के लिए आप देखिए स्क्रीन पे ये पिक्चर। आपने इस पिक्चर में ये देखा, अगर तो आप, मैं एज्यूम कर रहा हूं कि आप इस वक्त जब ये पिक्चर देख रहे हैं तो या तो अपने मोबाइल फ़ोन पे देख रहे हैं या आईपैड या टैबलेट पे देख रहे हैं। तो अगर तो आप मोबाइल के या टैबलेट के बहुत करीब हैं, लगभग एक फीट के डिस्टेंस से देख रहे हैं, तो बाएं साइड वाला जो पिक्चर है वो फेस आपको थोड़ा गुस्से में चिड़चिड़ा दिखेगा और दाएं वाला जो पिक्चर है वो नॉर्मल दिखेगा, यानी कि एक्सप्रेशन लेस। लेकिन अगर आप पाँच से दस कदम पीछे जाते हैं, दूर हो जाते हैं अपने स्क्रीन से, तो आपका ट्रुथ बदल जाएगा। तो आप बोलेंगे कि जो बाएं वाला है वो एक्सप्रेशन लेस हो गया, जबकि दाएं वाला जो पिक्चर जो कि एक्सप्रेशन लेस था वो अब स्माइल करने लगा है। यानी कि इमेजिन कीजिए दो अलग-अलग डिस्टेंस से एक ही चीज को आपका दिमाग दो अलग-अलग तरह से दिखाता है। तो जिस भी डिस्टेंस में है, जो भी आपको दिख रहा है वो उस समय का उस डिस्टेंस के हिसाब से आपका ब्रेन जैसा भी उसको परसीव कर रहा है, that becomes that moment's truth. So that is called truth. अब ट्रुथ यानी कि बदलता रहता है। Truth is not a constant thing. Truth depends on how the brain perceives a particular situation, the surrounding. Truth based on your belief system. Truth is based on आपके दिमाग में बचपन से अभी तक किस तरह की मेमोरीज कलेक्ट की गई हैं। That is through the mind's eye you see the world, and mind is a collection of your old memories. यानी कि truth is variable, it keeps on changing, versus reality जो कि वेरिएबल नहीं है। रियलिटी ये है कि ये एक पिक्चर है जो मैंने आपको दिखाया था, that was a picture, that is a reality जो बदल नहीं सकता। तो सच्चाई ट्रुथ बदल सकती है, रियलिटी कांस्टेंट रहती है, वो किसी भी सर्कमस्टेंस पे निर्भर नहीं रहती है, सर्कमस्टेंस का मोहताज नहीं रहती है। हर एक का पर्सनल ट्रुथ अलग-अलग होता है। यहाँ बात कर रहे हैं हम India book of record holders की। India book of record holders जिनको मैं बरसों से जानता हूं, आपने अपने दिमाग में एक ट्रुथ बना लिया, इमेजिन किया that you are going to make a record, एक ऐसा कारनामा जो जिंदगी दुनिया में किसी ने नहीं किया। You created your own truth in your imagination, जो कि बाकी लोगों के लिए हो सकता है अनरियल हो, लेकिन उस इमेजिनरी ट्रुथ को आपने फॉलो कर, आप फॉलो करते रहे और आप इतने पैशन से फॉलो करते रहे कि एक दिन वो इमेजिनरी ट्रुथ एक रियलिटी में कन्वर्ट हो गई। So here the truth connects to the reality.
तो खैर, इसी तरह से three D selfie science museum के माध्यम से हम बहुत कुछ जानने की कोशिश करेंगे। उसके लिए आपको आना होगा three D selfie science museum में। Three D selfie science museum की लॉन्चिंग डेट है सेकेंड अक्टूबर, महात्मा गांधी जी जयंती, लाल बहादुर शास्त्री जयंती, दो अक्टूबर को लॉन्च होगा। और इस लॉन्च के ओकेजन में पहला मौका मिलेगा India book of record holders को पार्टिसिपेट करना, क्योंकि इसी समय इसी दिन यहीं पे हम करेंगे the international convocation for India book of record holders. हर साल इंटरनेशनल कॉन्वोकेशन होता है जहां अलग-अलग देश के रिकॉर्ड होल्डर्स, अलग-अलग देश के चीफ एडिटर्स और वेरियस रिकॉर्ड बुक्स इकट्ठा होते हैं। लास्ट ईयर कॉन्वोकेशन था वियतनाम में, जहां इंडिया से, नेपाल से, इंडोनेशिया से, कंबोडिया, यूएस, अलग-अलग देशों के रिकॉर्ड होल्डर्स आए, चीफ एडिटर्स आए और वहां पे रिकॉर्ड होल्डर्स को एक खास इंटरनेशनल सम्मान मिला। लेकिन इस बार india book of records को यह मौका मिला है to host this international convocation in India, और ये मौका मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। अगर आपका नाम india book of records के किसी भी नाइनटीन एडिशन, पिछले उन्नीस साल में के किसी भी एडिशन में अगर आपका नाम है तो आप एलिजिबल हैं इसमें ना केवल पार्टिसिपेट करने के लिए बल्कि इसमें इंटरनेशनल गेस्ट के माध्य-, के तहत आपको ऑनर भी किया जाएगा और साथ में मीडिया बाइट्स होंगे, आपका फोटो शूट होगा, आपका पूरा प्रोफाइल होगा और वो प्रोफाइल पिक्चर्स आपके जर्नी देश विदेश के मीडिया में, social media, traditional media, newspapers में जाएगा भी, including our own India book of records monthly magazine जो कि हिंदी और इंग्लिश में आती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका अचीवमेंट जिस दायरे में भी है उस दायरे से बढ़ के दुनिया तक पहुंचे, अगर आप चाहते हैं कि देश विदेश के और रिकॉर्ड होल्डर्स से आपका या हमारे भारत के और अच्छे रिकॉर्ड होल्डर्स से आपका एक नेटवर्किंग हो, तो ये एक राइट अपॉर्चुनिटी है to take your achievement to the next level, ताकि आपका जो, आपकी जो मेहनत वो लोगों तक पहुंचे, आपका जो एक अनयूजुअल एक टैलेंट है वो दुनिया तक पहुंचे। तो अगर आप india book of records के इस इंटरनेशनल कॉन्वोकेशन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जाके अपना डिटेल भर दीजिए, और या फिर हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है उसमें भी अपना डिटेल आप डाल सकते हैं that you are interested. हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी और अगर हमारे बोर्ड ऑफ एडिटर्स ने आपको शॉर्टलिस्ट किया, so you may get a chance to be at the international convocation for India book of records holders. All the best. मिलते हैं in person on second October at the launch of India Book of Records three D Selfie Science Museum. All the best. Thank you. Jai Hind.